हलो एविवन वेलकॉम टो टेक्टरी टाइम मैं नेम इस प्यांका वर्मा आम गोंग तो स्टाट विद अक्रन अफेर्ण अफेर्स एंड 2nd जुलाई 2019 हर साल एक जुलाई को मनाया जाता है जी एस्ट के फूर्फॉर्म होती है और इंडिया में जीएस्ट लागू हुआ था पर्स जुलाई 2017 से तो इस बार 2019 में जीएस्ट की ये सेंड अन्वर्सरी थी और जीएस्ट काउंसल के च्योर परसें होते हैं यूनियन फाइनस निश्ट को देश अंस्वर फ़स्ट चुलाई को ये लाइफ में डोक्टर के इंप्रेंट रोल की अविनिस को बढ़ाने के लिए और ये दिन सेलविट के जाता है डॉक्टर बिदन चंदरा रॉय की पर्थ इंवर्सरी पर रॉय को नाम है भारत रतना और ये दिया गया सब 4th February 1961 में और 2019 में National Doctors Day की theme रहेगी Zero Tolerance to Violence Against Doctors and Clinical Establishment Next question, who is the author of the book titled A Prime Minister to Remember Memories of a Military Chief? Answer is Sushil Kumar 28 June को एक book release की गई है A Prime Minister to Remember Memories of a Military Chief नाम की और ये book लिखी गई है Admiral Sushil Kumar के दुबारा Next question, Tata Tally Services has merged with which telecom major? Answer is ATL Tata Tally Services merged हो गई है भारती ATL और भारती Hexacom के सार्ड ये मर्च हुई थी 1st July 2019 से और भारती ATL के CEO है गुपाल वितल Next question, the first edition of the Joint Security Exercise ISA LEX-19 among the members of International Security Alliance has been organized in which country? Answer is United Arab Emirates International Security Alliance जिसके नाम है ISA LEX-19 ये एक Joint Security Exercise हुई है और इस बार ये इसका first edition था और ये exercise हुई है अबूदाबी में और अब बात करते हैं ISA LEX-19 का मतलब क्या है? ISA L का मतलब है International Security Alliance और ES का मतलब है exercise और 19 है 2019 ये इसकी करनसी है United Arab Emirates धिर्राम नेक्स क्वेशन विच कांट्री इस ओन तॉप इन तरम्स अफ मनी पार्क इन स्विस्स बैंक अस पर दे लेटेस्ट डाटाबाइ स्विस्स नाशनल बैंक? आंसर इस United Kingdom स्विस नाशनल बैंक की लेटेस्ट डिपोर्ट के एकॉर्डिंग United Kingdom टॉप पोजिशन पे है स्विस्स बैंक के अंदर मनी इन्वेस्ट करने के लिए और सेकेंड नंबर पे है United States और थर्ड नंबर पे है West Indies और फोर्थ नंबर पे है France और फिफ्थ नंबर पे है Hong Kong और इंडिया की पोजिशन है 74 और लास्ट एर इंडिया का रैंक था 73 और स्विस बैंक का हेड़कोटर है बर्न और चूरिच में और स्विस बैंक के चेर्मेन है थर्मस जॉर्डन नेक्स्ट क्विशन और इस वार नारत समान 2019 के अवार्ट दिये गए थे डेली NCR में नेक्स्ट क्वेशन टेलर फिट्स इस रिलेटीड टो विच स्पोर्ट्स आंस्ट एस टैनिस इस बॉन इंटरनाशनल टैनिस टाइनिस टाइलर तो जोजन निटीन में मैंस सिंगल्स के वीनर रहे हैं टेलर फिट्स नेक्स्ट क्वेशन वट इस अडेडलाइन सेट बाइ गवर्मेंट पर इंप्लिमेंटिंग द वन नेशन वन राशन कार्ट सिस्टम आंस्वर इस 30 जून सेंट्रल गवर्मेंट ने स्टेट और यूटी गवर्मेंट को वन नेशन वन राशन कार्ट सिस्टम इंप्लिमेंट करने के लिए डेडलाइन सेट की है 30 जून 2020 नेक्स्ट क्वेशन अबूरी चाया देवी देनोड़िट सहित्याकैडमी आवार्ड राइटर वो पास्ट अवे रेसेंटली रोट इन विच्छ लैंगवेज़ आंस्वर इस तेलगू तेलगो स्टोडी राइटर अबूरी छाया देवी को मिला था सहित्ते अकैडमी अवार्ड और इनकी अभी रिसेंटली डेथ हो गई है 86 की एज में Next question, who has been bestowed with honorary doctorate on the occasion of their 52nd Convocation? Answer is Pulela Gopichant, इंडिया के Chief National Badminton Coach जिनका नाम है Pulela Gopichant और इनको doctorate के degree दी गई है IIT कानपूर के द्वारा और ये degree दी गई है IIT कानपूर के 52nd Convocation पे और Badminton Coach को ये doctorate के degree दी गई थी इसरो के Chairman और Chairman of Board of Governors of IIT कानपूर के द्वारा Next question, the indigenously developed nuclear capable missile Prithvi 2 is a dash type of missile Answer is surface to surface missile Nuclear capable missile जिसका नाम है Prithvi 2 ये इंडिया में ही बनी है और इसको successfully test fight किया गया है इंडिया के द्वारा और ये किया गया था Odisha Coast से तो Prithvi 2 एक surface to surface missile है और इसकी strike range है 350 km Next question, what will be the minimum leverage ratio for BASEL 3 capital regulations for domestic systematically important banks from October 2019? Answer is 4% Reserve Bank of India ने announce किया है 1st October 2019 से BASEL 3 capital regulations की minimum leverage ratio होगी 4% और ये 4% होगी domestic systematically important banks के लिए और other banks के लिए होगी 3.5% और अब बात करते हैं RBI की RBI का headquarter है Mumbai में और RBI के establishment हुई थी 1935 में और RBI के present time पे governor है शक्तिकांतर दास Next question, the Jal Shakti Abhyan launched for water conservation and security with focus on how many aspects? Answer is 5 aspects Water conservation और security के लिए recently launch हुआ है Jal Shakti Abhyan और ये focus करेगा 5 aspects वे और ये 5 aspects है water conservation and rainwater harvesting, renovation of traditional and other water body strengths, reuse, boron recharge structures, watershed development and intensive afforestation और Jal Shakti Abhyan ये campaign है water conservation और water security के लिए और recently union Jal Shakti minister appoint हुए थे, इनका नाम है Shree Gajendra Singh Shikhaavat Next question, who has recently become the first civil servant and IPS officer to kill Mount Denali? Answer is Aparna Kumar Aparna Kumar एक Indo-Tipton Border Police Deputy Inspector General of Police है और इनोंने चड़ाए की है North America के highest peak की जिसका नाम है Mount Denali और Mount Denali है United States में Aparna Kumar के 7 summits challenge में से ये 7th summit थी Next question, Vyabha Vyadav is related to which sports? Answer is Boxing Vyabha Vyadav जो है वो boxing से संबंद रखते हैं और ये बन गई है World Boxing Council Asia Silver Welterweight Champion और World Boxing Council का headquarter है Mexico में Next question, who has been appointed as the new managing director and CEO of Indian Overseas Bank? Answer is Karnaang Sekar Karnaang Sekar को point क्या गया है Indian Overseas Bank का new MD and CEO और इससे पहले Indian Overseas Bank के MD और CEO थे आर सुबरामन्य कुमार Next question, who is the winner of 2019 Australian Grand Prix? Answer is Max Verstappen Red Bull के Max Verstappen ने जीती है 2019 की Australian Grand Prix और इन्होंने लगयतार दूसरी बाद जीती है Australian Grand Prix और Max Verstappen ये एक पहले non-master driver है जीनोंने 2019 में ये race जीती है Next question, when is the Chartered Accountants Day observed? Answer is 1st July First चुराय को मिलाएं जाता है Chartered Accountants Day और इसको Institute of Chartered Accountants of India Foundation Day भी कहा जाता है और 2019 में Chartered Accountants Day की ये 70th anniversary है Next question, who is the author of the book Whispers of Time? Answer is Krishna Saxena Dr. Krishna Saxena ने launch की है एक नई बुक जिसका टाइटल है Whispers of Time और ये की है India International Center जो की है New Delhi में तो Whispers of Time book की author है Krishna Saxena तो ये थे 1st and 2nd July के Current Affairs की questions अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लेज इससे लाइप सिरूर करें और अगर आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल विटिन को प्रेस कीजिए इससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो इससे चैनल को सब्सक्राइब करें